अब ये ज्याद की गान हो गया इसके आगे फिर कपाल गी कंबल के वरते महा रुशी हो गया उन्होंने तपस्या किया शंकर जी को प्रसंद ने गिया तब उन्होंने आशिर वहा कि ततास्तू तेरा कारी होगा तो उसस्ते उन्होंने कपाल गीत बनाये अब इस कपाल गीत में और जाती गायन में परक क्या है जाती गायन में एक मातरा का हिसाब और कपाल गेत ने थोड़ा सा लयकम अध्यम से चमतकार किया हुआ अब ये भी पंचपाने ताल में है इसके मातरा 12 है मगर हिसाब कैसा है कि 12 मातर की हिसाब देगी एक दो एक दो तीन चार एक दो तीन चार पाच्छे साथ एक दो याने बिलंपत मध्यल है और जृतल है एक ही इसमें खाले देवन देवन रुद्रम वंदे इतना ही शब्द है मेरे खाल से बरतमुनी ने किया हुआ है नाटक के प्रवक के सब है आप शारजे जाती है जब प्रवेश चले कतम होता है उस वकत वो ये गित गाया गाया है और मद्यम गहरा जब मद्यम बीच में प्रवेश के वो वहाँ पर गाते गए पष्की कपाल गे तो उसमें इस देगे पेटी आप शलो मैं ऐतेां जते प्राक शेव प्र ग्रॉष्ड थी आता करे गाया है अब ये कि चमत का देखा खाली उतनी स्टुपी इश्वर की स्टुपी है उतने मंत्र जम ये बताया थोड़े में सम्द। अब इसे मागदी ये गीती है अब अर्द मागदी इसमें देवम रुद्रम शब्द फिस रुद्रम बिच में रहे वही शब्द लेकर आगे बढ़े हैं देवम रुद्रम रुद्रम वन्दे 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 देवम रुद्रम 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 व अब यहां तक स्वरों को खेल और लएक माद्यम से आपने देखा कि उस जमाने में भी लए कि माद्यम से हर एक चीज बताए बगर लए संगित में आनन्द कभी नहीं आ सकता है शरीर में हर एक के शरीर में लए चल रही है और उसमें से समवा तक तो निकलता जो है वो लएक माद्यम से बगर माद्यम लएके आनन्द महीं मिलता है अब यह हमारे जाती गायन हो गया अब इसके थोड़ा रामान में विस्तृत हो गई वाल में कि रुशी लोशीष्य और सब बाते जानते हैं कुछ नहीं बाते नहीं हैं लवकुष को तयार किया उन्हें ने राम सभा में रामायन गेत गाया मारगी संगेत गाया तो राम का आदेश देके उन्हों इसने कहा कि स्वर प्रमान ये बाते सुनाओ तो वहां गराम मुर्चना और देशी संगित वो भी सुना जाए उसके बाद जब भरत मिलने के लिए भारतवाज रुश्यू गया तब उसके सैनिकों ने पूरा संगित गाना राद भर किया यहने उस ताय में संगित और नाट्टे भी थोड़ा चालू था संगित में वो नाट्टे भी उस जमाने में चालू था उसके बाद अब रामायन हो गया महाबारत महाबारत में अरजून अत्यनत विद्वान आदमी था वो संगित के जानता था और उसके साथ नृत्य पे जानता था तो महाबारत के समय 45 राजा के देश में सब राद भर दिन भर गाना उस वकद दी वाद्यों का भरपट काम था इस प्रकार दृपद राजा इस प्रकार विराट राजा के सभा में जब आदमी बास में हमारे पांडों चले गया अरजून ब्रियन ना बनके राज स्रिवा करने की इच्छा प्रगट की तब उसने अन्तपुर में राजा के बेटी को संगित और नुर्ति सिखा उससे जाते आगे हम बहुत दुकाल अब ये बुद्धकाल में बुद्धविया में गाने के लिए देवदासियों रखे जाती थी संगित के प्रचार के लिए और उस वकात ऐसा नियम था कि संगित केवल अध्यात्मिक विशे के लिए काम में लाया तो वो संगित बाकि संगित लोकिक संगित निशेत था ये निशेत था हो इसी प्रकार में उनके महोत सब होते थे बड़े-बड़े गिरिज, समझ, वक्रतम या ये उच्छो महा उसमें सब गाने बजाने होते मगर परमार्थ दृष्टी से अध्यात्मिक विशाय लेकर ये स्वरों की मजा करते थे उसके बाद आगे जाके जैन काल में उस जमाने में राजय लोग खुद गाने वाले संगित के शोकिन थे उसमें थे उदयन राजय थे उसके पर रानी जब नुरुत्य करती थी तब ये राजय विवेणा लेने साथ संगत करकर बता उसके बाद सीधे हमा आगे मनुस्पृति उस जमाने मनुस्पृति में बे हिए संगित बड़ा हुआ था मगर उस वकद एक नियम था कि ब्रामनों ने संगित नहीं सीखना चाहिए जाती वाद आ गया ब्रामनों ने संगित सीखना नहीं उन्हें वेद मंत्र रुचा वगर ये करना चाहिए और उमर के च्छतिस साल तक बुरुगुरुख पर रहना उस वकर दूसरा संगित सुनना भी नहीं क्योंकि वो बिगर लियागा और उसके बाद भी ग्रहस्ता श्रम करने के बाद वो भी अब जयन वेदों का ही करे वो लोग की संगित नहीं ऐसा निशेत था वहां पक तूसके बाद मनोश्रुती के असर पुरान में वायो पुरान हरेवोंश पुरान मरकंडे पुरान इस जमाने में भी संगित सब चलते आ रहा थे उस वग संगित सच मुझ में बहुत एक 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 काल का जो इस्तार करों तो एक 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 आलग हो जाएगा इसके बाद थोड़े में सब बता रहा हूं है उसमें रागों को परचार हुआ कुछ गरंतकार कहते हैं कि बुद्ध जमाने में रागों को प्रारंब हो गाया ऐसा एक गरंतों में कहते हैं कि उसके बाद कोई कालिजास को देता है तो उस समझ करते करते हम काली जास नहीं और आखिर हम आ गए ग्यारवी बारवी शताब देव में यानि ये सीधा जैदल कवी इसके करकिर्दी में हम आके पहुंच गए हैं मगर यहाँ पर अब तक स्वरों का खंडन कहीं नहीं हुआ स्वर चलते आ रहे हैं मगर ऊपर का ऊपर का कवर बदल गए रहा है अंदर माल वही है स्वरों के माध्यम से लहे के माध्यम से इसमें कुछ बदलने हुआ वही बाते मैं आपको फिर से बताऊंगा अभी लाइन से जो चल रहा है मैं तो यह आखिर तक जो होगा अब आस्टपड़ी आस्टपदे हर एक पास अरीज जो मिलेगी तकाले आस्टइन अंतराई में लिए अध्पड़ उसके बाद प्रबंध गान एक दमाना प्रबंद गाना कर दाए यह अश्टपड़ी का एक बाग अब उसके बाद प्रबंद के बाद प्ड पद है सूर्दास सूर्दास ने जो पद बनाये है वो शास्तोक तक पद याने हरागों के उपर बनाये ऐसे चार हजार पद उन्हों ने बहरा है चार साड़े चार हजार और हर एक के नाम राग अलग अलग है उसमें कुछ प्रचलित राग है को प्रचली दिलाग है इसके यहने संगित के बड़े विद्वान थे मेरा बाई विद्वान थी कबीर संगित की विद्वान थे मगर उसके बाद क्या हो गया उन्हें नों जो पद लिखे आर्था तो उसके हो गया भजन पद का हो गया भजन और भजन कुछ पर भजनी आपने खेच लिया, तो सुर्दार लोग को आई थे, कि सुर्दार भक्त थे, तो ये पूजापार मंजिरी बह जाते थे, पर वो संगेत का विद्वान था, इसी प्रकारुवा प्रत्यक्ष्य हम बता थे, चलो, आप आस्टा परिया, आप, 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 तरागी बसाते विवर दिहारी तरागी बसाते उस्यक्ति उमाते जनाना का मन्सक्रिए तरागी बसाते विवर दिहारी तरागी बसाते विवर दिहारी तरागी बसाते विवर दिहारी बसाते जाली तरवांगा लटापरी दिलने कौमल मन या समीड मधुकर लगा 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 इस प्रकार जैदेव को भी ने कृष्णने लेलावे आश्टपदी बनाई अब ये स्पूरवा पार संबंद देखते जाईए आपको यहां देए अब इसके बास हम पंदरा सोर में इस्वी में सूर्दास हो गए तो सूर्दास का पद अब ये पद है मारू में ये पंदरा सो इस्वी में ये राग निकला हो है हमारे कुछ गरंतकारों ने लिखा है कि 60-70 साल के पर वहले ये राग निकला है मगर ये पंदरा सो, सोला सो साल से राग मारू करके मारू को बाद उसका मरूत है मरूत के बाद जैश्री है यानि उस अंग के ये मारू को प्रकार है तो उसमें ते ही आप मारू को प्रकार है सूर्दा जी का है कि अलो हा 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 ह हा हा ह τον आ सबस्ट कर दो हुआ ख嘛 is शाम सचिनी के देखे नारी शाम सचिनी के शाम सचिनी के देखे नारी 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 görünसा सचिनी के अपने से ले तूर शाम को सखे परमनत को उन सब शोहारे ले उन सब शोहारे जाम को सब शोहारे इन सब शोहारे ले आप्ट शुर्दाशी का पाद सुना चैदेव कोई जी की अस्तवरी सुने उसके पहले आपने जाती गायन सुना आप ये तीन चीजों जो आभी बताई गई इनका पुरुआ पर संबन्द किस प्रकार है वो आप देखिए कि हम जो आज का हमारा संगीत बदल गया है कि उस दमाने सब आलक संगीता ये कहना आज से आप भूल जाएंगे और ये इसाब निती के गप नहीं मार रहा हूं मैं मैं आज कितना सालों से ये खुद मुझे अशंका इतनी इर्मान होती थी कि हम वैदिक कालों से बते उस विद्यार्थियों को बताते थे अब वो बच्चे हमको पूछते थे के गुरुजी वो चार साघार साल पांच हजार साल उसके बाद भी बीच में क्या था अरे बीच में वैसे चलते आरा था वैसे चलते जयते हम चल रहे हैं यह चलना जो है मगर जब गरंथों का आवलोगन मैंने किया तो मेरा चलना बंद हो गया क्योंकि कि कहां तक चलेगा आदमे उसमें भी हद होती है कि चलते ही रहेगा तो उस गरंथों ने मुझे रोका और मित्रो इस बात के मुझे खुश होती कि मुझे चीज मिल गई है अभी मैं आपको परस पर उसका सम्मन्द बताता हूँ प्रत्तेक शिक्वे तो ये बच्ची ने अभी जो पद गया अब जो अस्तबद होगी जाती होगी अब मैं कहता हूँ कि जाती गायन जो बारा मात्र का ताल था पंचपानी ताल उसी ताल के मताबिक हमारा धुरुपद अब इस पर आप कहेंगे कि जाती गायन क्या वो धुरुपद ही है भाशा केवल संस्कृत ये हिंदी भाशा है वो संस्कृत है अब उसका एक मदा देखिए अब ये बच्ची पहले जाती गायन पहले खाली अस्ताई गायेगी वोही बसके बाद धुपद के अस्ताई पहले धुपद गायेगी है देखिए पंचपानी पंचपानी आखर पहले गाते पंचपानी मेदा फंचपानी पंचपानी पंचपानी आप जाए जो नादर्चु नो प्रालाया के लिए नादर्चु नो प्रालाया के लिए नमुखत आप इस बारा मातर के हिसाब आपने देखा जड़ा ध्यान देना आप ये बारा मातर के हिसाब हम चवताला कहते हैं अब ये चवताला खेलों इसमें चार ताली इसके लिए हैं चवताला एक ताला में एक ताला में भी चार ताली है उसको एक ताल बोलते हो तुम और मताली देते हो चार ये चवताला ये हो गया तो एक ताल किस प्रकार तो एक ताल का प्रकार है आप देखे वर एक दो तीन चार पांच छे चार ताट नव दस ग्यारा बारा एक दो तीन चार एक ताली आ रही है याने उसमें है जादरे का बजन उसे एक ताल जब हम बोलते हैं तो एक तालो ताली चार के होती आप दुपद में चवताला में या पंच पांच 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 ताल का जोल आप देखिए मात्रे का हिसाब नहीं बारा मात्रा उसमें भी एक ताल में भी बारा मात्रा पर ताल का जो जोल उसमें दूपद आंग रिखता है दा दिननक तित कत गठी गन दा रा तिंता, कित दा दिन्ता दिन गठी से धा धा दिन्ता नहीं है एक साले का वजयोन हो गया सुधिपाजी दो दिन्त आब आप दुर्प सोनी, उर दुर्प सुनी जानेश्वार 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 जानेश बारा रारा रारा मारा रामा दुरुषो सर्मा बारा रारा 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 रा गिरि लारा दरनी वारा लो लारा दरनी वारा यह पूरा धुरुपत इस ताल में पंचपानी ताल में बजाया है आपके द्यान में आया होगा आप चवताल में थोड़ा से खाले अस्ता है आपको बचाता हूँ वो असल दुरुपा चवताल में मगर पंचपानी ताल का जो जोल है वही जोल इसमें इसके असके एक के साथ दुशी के तुनना होती है अब वही जाती गायन को पहले सुनिये आकता है पिर उसके बाद नहीं तो जोटाल में आपको अन्यम्याटि हाँ अ रुपा जाए इसके दुशी के घुटा नहीं है तुन हाँ आको जोटता आपको जोट लगाए अ शेए तुनियोट को आपको आपको अन्यक्शी को एड़े लागानी प्रकुक्तियो क्रिट का आप देखिये ताल के तरफ चलो परवा प्रामा पुरुशो तामा पाराप्रामा पुरुशो तामा चाने स्मर जगत गुरुश जीवाणा जगतार पाराप्रामा पुरुशो साम्हा पारप्राम्हा पुरुशो साम्हा तानेश्मर जगता पुरुशो साम्हा जगतीवा जगतारः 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 ज पारा ब्राम पुरुचो ताम। जगदीवन जगतारन जगदीवन जगतारन जगदीवन जगतारन अब यही बार जाती का इनलजी की जगतारन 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 जगतार कुछ अलग दिखता है भाशा केवल कपंक्ति पध्य अलग मालम होता है किसी प्रकार अब हम ले रहें अब इत्यास जर्कित के परंपरा से के हिसाब से मैंने जाती गायन बताया अश्टपदी बताया पद बताया यह पंदरा सो साल सक बाते पंदरा सो सोला सो इसमें सब अब शक्तरंगा हो गए तुमारे तराना भी हो और ठुम्बरी यह बाते सब आप यहाँ पर एक शंकर अशंका निर्मार होती है के ठुम्बरी कैसी वो मगर जब धुपद आंग चालू था तब राज दर्बान में ठुम्बरी गायी जाती थी वोढवाट मेर आप चतरंगा झाल वो ओूजियो और टाको जूज को जड़ारा बकाल अृ लुर वितना फितना फितना इतना अ कर दो जगा कर दो फितना जतना आतना एंगा अ तानों सदारे तत्रे दानी दानी तानों सदारे तत्रे दानी दानी तढ़े ना तढ़े ना कारे दाने तढ़े ना तढ़े तत्रे दाने तत्रे ना चे गाए ताक चुबन हर अस प्राल सट्षल हाई गमागरे दान सब्सक्राण अज्य के दिधिके ढिटिके चैनल के दिधिके जिधिके ताइनों का दाले मैंनों का दाले कुछ करे दाने दाने